पिछले एपिसोड में हम बात कर रहे थे कि सर्दी के दिनों में जो प्रॉब्लम आती हैं उनसे कैसे बचा जा सकता है और मैंने आप से कहा था एक चाय बनाने के लिए बहुत ही सिंपल सी चाय है एक चममच आप मेθी दाने का पाॉडर लें और एक चममच डालचीनी लें और उसमें एक चममच काली मिर्च इनको उबाल देना है उबालने के बाद चान कर इस चाय का अगर आप प्रयोग करेंगे तो सर्दी के दिनों में जो वजन बढ़ जाता है वो वजन भी नहीं बढ़ेगा और सर्दी के दिनों में जो दूसरी प्रॉब्लम आती है उससे भी आपको काफी रहत मिलेगी वैसे अलग-अलग भी आप इसका प्रयोग कर सकते हैं एक चम्मच मेथी दाने का पाउडर आपको सुबे सुबे खा लेना चाहिए खास तोर पर सर्दी के दिनों में बहुत अलाब दायाक होता है इसी तरह से डाल-चीनी को अगर आप शहद में मिलाकर इसका सेवन करते रहते हैं तो ये आपको सर्दी के दिनों में आने वाली जो बीमारियां होती है उससे दूर रखने में काफी मदद करती है कभी खासी वगएरा आ रही है, सर्दी जुकाम हो गया है तो काली मिर्च और शहद का भी अगर आप प्रयोग करते हैं तो ये भी बहुत लाबदायक होता है अब बात आती है कि अगर कफ हो गया है तो कफ से कैसे बचा जा सकता है बहुत ही सिंपल सी चीज है हम लोग खाना खाने के बाद अकसर खाते हैं पान खाते हैं पान में आजकल विक्रतियां आ गई हैं वरना जब पान बना था औरिजिनली जब पान बनाया गया था तो ये एक कफ नाशक औशदी की तोर पर काम करता था उस समय पान में जो जो चीजन डलती थी उन चीजों को हटा कर कई दूसरी तरह की खराब चीजें इसमें इंकलूब कर दी गई हैं तो आप अगर पान का सेवन करेंगे तो आप कफ से बच सकते हैं लेकिन पान का सेवन कैसे करना है ये मैं आपको बता देता हूँ पान का एक पत्ता लीजे उसमें थोड़ा सा चूना लगाईए चूना लगाने के बाद इसमें शहद लगा लीजे आप शहद लगाने के बाद इसमें जो जो चीजें पान में पड़ती हैं लगबग लगबग वो सारी चीजें हमें डालनी है जैसे कि एक लॉंग डालेंगे हम एक इलाइची डालेंगे, आधा चम्मच इसमें सौफ डालेंगे हम, साथ में एक टुकडा मुलेठी का डालेंगे और इसमें आधा इंच अदरक इसको बारी काट काट कर आपको डाल देना है और इसके बाद इस पान को लपेट कर आपको चबा लेना है और चबाने के बाद जो सलाइवा बनेगा वो सलाइवा थूकना नहीं है उसको निगल जाना है ये सारी जो ओशदियें हैं ये कफ नाशक का काम करती है तो जब कभी भी अगर आपको कफ होता है आप अगर इस पान का प्रयोग करते हैं दिन में दो बार और ये तीन दिन तक अगर आप ये प्रयोग करते हैं तो ना किसी तरह के कफ सिरब की ज़रूवत है आपको और ना ही किसी तरह की दवाई लेने की ज़रूवत है सिर्फ ये पान ही आपको सर्दी, जुखाम, खासी तमाम तरह की प्रॉबलम से मुक्ती दिला देगा तो थाना एक दो मासान उपाए बाकि हमारी कामना ये ही कि आप स्वस्तर हैं, व्यस्तर हैं, मस्तर हैं और हमसे मिलते रहें इस चैनल को सब्सक्राइब करने, अपने दोस्तों और अपने रिष्टादारों को बोले, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारे वीडियो पसंद आते हैं, तो उने शेर और लाइक करना ना भूले, धन्यवाद